हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है एडी झारखंड क्लासेस में। और एडी झारखंड क्लासेस आप लोग के लिए लाया है न्यू nagpuri SYLLABUS का संपूर्ण, ठीक है, जो न्यू nagpuri SYLLABUS का है संपूर्ण क्लास लाया है free of cost on YouTube. सारे वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो दोस्तों ये जो आपका क्लास है क्लास 54 है, ठीक है, क्योंकि नीचे से स्टार्ट किया गया है, क्या पढ़े हैं क्या बाकी है सारे चीज़ अभी देखते हैं, उसके बाद क्लास को स्टार्ट करेंगे, है ना। जैसे गांव कर सांझ 8वां कविता है और इसमें हम लोग कविता का हिंदी अनुवाद और mcq दोनों पढ़ेंगे। और इनके जो लेखक हैं पांडे रविंद्रनाथ राम हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग पीडीएफ के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं double eight six three double eight four two eight one, इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों चलिए देख लेते हैं कि हम लोगों ने क्या-क्या कंप्लीट कर चुका है, ठीक है, उसके बाद क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे ये देखिए साहित्यिक निबंध, साहित्यिक निबंध टोटल कवियों का डिटेल में पढ़ा दिया गया है, mcq भी करा दिया गया है। नेक्स्ट जो है आपका नाग, नागपुरी नाटक, ये सबको परेशानी हो रही है, लेकिन एडी झारखंड क्लासेस के द्वारा आप क्लास कीजिए, पार्ट 1 और पार्ट 2 और एक मैराथन क्लास भी है, टोटल क्लास करा दिया गया है, ठीक है, जिसमें 95 प्रश्न के साथ ये कराया गया है, एक भी प्रश्न छूटेगा नहीं नाटक से, है ना। अब चलिए चकता रौद, ये जो है इसका, इसका भी कंप्लीटेड है, ठीक है। नेक्स्ट, और इसका देखिए ये जो कथा का है ना, पूरी हिंदी अनुवाद है, कथा का हो गया, ये शिष्ट कथा का हो गया, पूरा हिंदी अनुवाद कराया गया है। और इसका शॉर्ट नोट्स यानी कि mcq भी करा दिया गया है विथ मैराथन, यानी बहुत सारे क्लास हैं, ठीक है। अभी जो हम लोग क्लास करने वाले हैं देख लीजिए, यहाँ कविता, उसके बाद गीत करेंगे, है ना, और उसके बाद लोकगीत का जो क्लास होगा एक ही मैराथन क्लास में टोटल हो जाएंगे, ठीक है। तो अब ज़्यादा दिन नहीं, बस एक वन वीक के अंदर आपका टोटल क्लास कंप्लीटेड होगा, ठीक है। तो ये जो आपका क्लास है आज का गांव कर सांझ, इतना जो है 1 से 7 लेकर सारा प्रश्न आपको यहाँ जो है कविता पढ़ा दिया गया है mcq के साथ। और जो 8वां आज है गांव कर सांझ, ये पांडे रविंद्रनाथ के द्वारा लिखा गया है। तो चलिए हम लोग यही आज पढ़ते हैं, ठीक है, गांव कर सांझ, है ना। और अभी जो पीडीएफ का प्राइस है ओनली 299 रखा गया है, ठीक है। 1 जुलाई से इसका जो प्राइस है 399 हो जाएगा। कितना? 399, है ना। चलिए नेक्स्ट है आपका, यहाँ से कविता स्टार्ट होता है, है ना। तो इनके जो लेखक है, इनके लेखक कौन है? पांडे रविंद्रनाथ राम। किनके? गांव कर सांझ कर जो लेखक हैं कौन है? पांडे रविंद्रनाथ राम जी हैं, ठीक है। चलिए, गांव कर सांझ कहने का मतलब है गांव का जो शाम का समय है वो उसका इसमें जिक्र किया गया है, है ना। देखिए तो चलिए आगे चलते हैं। गांव कर सांझ जैसे कोई बांझ, मतलब गांव का सांझ इस प्रकार लग रहा है ना जैसे कोई बांझ होता है जिसका कोई बच्चा नहीं होता ना, वो जो महिला का, उसको बांझ बोलता है आदमी सब, ठीक है। गांव में मुरली टोंगरी उजड़ल बन पतरा मोर गेलै सभे मछली और खखरा। कहने का मतलब है मुरली टोंगरी उजड़ल बन पतरा, जो मुरली और टोंगरी का जो बन पतरा है मतलब कि जंगल है, वो सब मोर गेलै, ठीक है, मतलब कि सब उजड़ गया, ये बन पतरा उजड़ गए। और क्या चीज़ मोर गए? मोर गए सौ भी मछली और खखरा, ठीक है।
खखरा का मतलब आपको बता दिया गया है, ठीक है, कछुआ, केकड़ा या फिर खरगोश क्या होगा, ये कमेंट सेक्शन में हमेशा आपको पूछते हैं ना, क्योंकि ये आप पर भी कमेंट सेक्शन कमेंट इसलिए करने के लिए बोलते हैं ताकि वो चीज़, वो पॉइंट आपको याद हो, ठीक है ना। सारी चीज़ बता देंगे तो आप पढ़िएगा क्या चीज़, ठीक है। तो मछली और खखरा, मर कौन गए? मछली और खखरा, ठीक है। उटैक के धरती, ठीक है, उटैक के धरती उकर चिरेला सीना, तेऊ नहीं पावे भर पेट कोनो दीना। कहने का मतलब है कि हम लोग खेती करते हैं अच्छे से, चीरते हैं खेत का सीना, तब उन्हें हम लोग पेट भर खाना खा पाते हैं। ये चीज़ बात बोला बोला जा रहा है कवि के द्वारा, ठीक है। नागपुरा कर धरती उगलेला सोना, पतरी के आसरा में सियत है दोना। कहने का मतलब इसमें यह है कि नागपुर का जो धरती है, है ना, वो <clears throat> सोना उगलता है, ठीक है। और मतलब कि हम लोग को उस धरती के सीना को चीर कर फसल उगाते हैं, तब पर भी हम लोग का पेट नहीं भर पाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, है ना, जो कि एक चैप्टर और पढ़ाए थे जो उसमें बताया था डिटेल्स में, है ना। अब देखिए यहाँ उगलेला सोना पतरी के आसरा में सियत है दोना, यानी कि जो पत्ता के आसरा में हम लोग क्या सी रहे हैं, दोना सी रहे हैं, यानी कि भविष्य कर दे रहा है ना, कि अत्यधिक सोच ले रहे हैं, ठीक है, लेकिन वो हो नहीं पा रहा है। नागपुर का गीत कहाँ हेरात है, मतलब कि इस प्रकार का जो नागपुर का गीत है कहाँ भूल रहा है, कौन कौन गीत है वो, नागपुर का गीत कहाँ हेरात है, जैसे कि डोमकच, लुजरी, लहसुआ, सौबे तो बेचात है। और ये जो है सारा चीज़ आपका जो नागपुर का गीत है वो बेचा जा रहा है, वो भुला गया है। और वो देखिए यहाँ जो है कौन कौन से नागपुरी गीत का जिक्र किया गया है, डोमकच, लुजरी और लहसुआ, ये चीज़ आप याद रखेंगे। उदास लटकल मोरत है सांझ, ठीक है, जो सांझ को क्या बोला गया है कि उदास लटकल है, ठीक है, सांझ को कैसा सांझ लटकल है, उदास लटकल है, जैसे राती सिसके कोई बांझ, ठीक है, जैसे अंधार राती सिसके कोई बांझ। कहने का मतलब जिस प्रकार कोई अंधार रात में बांझ सिसकती है, ठीक है, कि कोई उसको ताना दे दिया है तो उस प्रकार से सिसक रहा है ये सांझ, ठीक है, अंधार रात। तो दोस्तों ये जो आपको है क्लास कैसा लगा, अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे। एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ क्लास को, गांव कर सांझ जैसे कोर बांझ, मुरली टोंगरी उजड़ल बंद पतरा, मोर गले सबे मछली और खखरा, ठीक है। उटैक के धरती, ये सारे पीडीएफ जो पेड ग्रुप में एडेड हैं उनको भेज दिया गया है, ठीक है। उकर चीरे लसीना तेव नहीं पावे भरपेट कोनो दीना, मतलब किसी भी दिन वो नहीं पाता है, भला ही आप खेत को ना जोत कर क्यों ना फसल किया तब पर भी पेट नहीं भरता है, ठीक है। नागपुर कर धरती उगलेला सोना, पतरी के आसरा में सियत है दोना। नागपुर का गीत कहाँ है रात है, डोमकच लुजरी लहसुआ सोबे बेचात है, ठीक है। उदास लटकल मोरत है सांझ, जैसे अंधार राती सिसके कोई बांझ, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका जो है इसका क्लास यहाँ समाप्त होता है। और अभी जो क्लास है आपका, ठीक है ना, इसी का जो है आपका mcq होगा, ठीक है, mcq क्लास होगा।
तो चलिए हम लोग गांव कर सांझ का जो mcq है उसके ओर चलते हैं और ये क्लास को देखते हैं। तो ये जो गांव कर सांझ शिष्ट कविता है, ये जो लिखा गया है पांडे रविंद्रनाथ राम। जो भी mcq है सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, है ना। चलिए फर्स्ट जो प्रश्न है क्या कहता है, गांव कर सांझ कविता कर रचनाकार के है? तो पांडे रविंद्रनाथ राम, पांडे रविंद्रनाथ राम। नेक्स्ट अगला प्रश्न दूसरा नंबर, निम्न में से कौन कविता पांडे रविंद्रनाथ राम के द्वारा लिखल गेल हके? तो कौन सा गांव कर सांझ लिखल गेल हके? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट, गांव कर सांझ का लखे होवेला? तो किस प्रकार होता है गांव कर सांझ? बांझ लखे होवेला, है ना। मुरली टोंगरी का रहे? तो एकर में वन और पतरा दोनों रहे, ठीक है, जो कि उजड़ गए लग। और ये क्या हो गया था? उजड़ गया था। मुरली और टोंगरी कर ही जो है जंगल उजड़ गया था। और क्या क्या मर गया था, ठीक है, क्या क्या मरा था, याद रहे क्या क्या मरा था, कमेंट सेक्शन में आपको कमेंट करना है जी, है ना। आपको कविता पढ़ा दिया गया है, सारे बुक का यहाँ फ्री पीडीएफ मिल रहे हैं, आप नोट्स लेंगे उसके साथ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है पांचवा नंबर प्रश्न, मुरली टोंगरी बन पतरा पतर उजड़लक तो कौन कौन जीव मर गलक? तो देखिए मछली और खखरा दोनों मरे थे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। धरती के सीना चीरल पर भी कभी कभी क्या नहीं मिल पावेला? तो क्या नहीं मिल पाता है? भोजन हम लोग को नहीं मिल पाता है, पेट नहीं भरे, ठीक है। सातवां नंबर प्रश्न है, कौन कौन नागपुरी गीत कर इस कविता में चर्चा करल गेल हके? कौन कौन नागपुरी कर गीत के चर्चा करल गेल हके? तो डोकच इसमें था, कविता में डोकच लिखा गया है, लेकिन हम लोग डोमकच पढ़ेंगे, ठीक है। लुझरी, लहसुआ, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आठ नंबर प्रश्न, उदास लटकल के के बोलल गेल है? उदास लटकल दिन में से जो है ये निम्न में से किसे बोला गया है उदास लटकल? ठीक है, तो सांझ को बोला गया है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट नाइन नंबर प्रश्न, अंधार राती सिसके कोई बांझ कर तुलना केकर से करल गेल हके? अंधार राती सिसके कोई बांझ एकर तुलना केकर से करल गेल हके? ठीक है, तो सांझ से। दस नंबर प्रश्न है, कौन नागपुरी गीत हेरात है इस कविता के अनुसार? तो डोमकच, लहसुआ, लुझरी, डी सभी। तो आंसर हो जाएगा इसका डी नंबर। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं है क्योंकि आपको जो कविता में समझा दिया गया है उसके बाद भी इसमें समझाया जा रहा है, ठीक है। आप सारे अगर पीडीएफ खरीदे तो पीडीएफ खरीद सकते हैं, अदरवाइज क्लास को ये टोटल फ्री क्लास है, टोटल यहाँ फुल कोर्सेज कराया जा रहा है एडी झारखंड क्लासेस पे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो या तो आप नोट्स बनाइए या तो पीडीएफ खरीदना चाहते हैं जो पीडीएफ खरीद सकते हैं।
इस नंबर पे, ठीक है। कौन सा नंबर? 8863884281, ठीक है। यहाँ जो है नागपुर कर धरती उगलेला सोना, पतरी के आसरा में सियत है दोना, कौन कविता से लेवल गल है के? तो गांव कर सांझ से, मतलब गांव का जो सांझ का समय है उससे लिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट 12 नंबर प्रश्न है, नागपुरक कर धरती का उगलेला? तो सोना उगलेला, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट, का कर आसरा में सियत है दोना? भाई तो किसके आसरा में सी रहा है दोना आदमी लोग ना, पतरी, ज़्यादा ही कुछ सोच ले रहा है, ठीक है। गांव कर सांझ को केकर से तुलना करल गेल हके? तो गांव कर तुलना बांझ के से करल गेल हके, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अभी हम लोग पढ़ते हैं। ये जो क्लास हुआ आपका <clears throat> क्लास 8 हो गया, जो है कहने का मतलब 8 चैप्टर कविता का, शिष्ट कविता का क्लास 54 आपका कंप्लीट हुआ। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत।